तो मैं एक बार फिर से सरवाइव करने वाला हूँ पूरे 50 दिन Herobrine की इस डरावनी दुनिया में। और ये 50 दिन और भी खतरनाक होने वाले हैं क्योंकि मुझे जाना है नेदर में और वहाँ पे Herobrine क्या कहर ढाएगा ये तो वक्त ही बताएगा। तो अगर आपको Herobrine की इस डरावनी दुनिया के बारे में नहीं पता तो आपको ले चलते हैं एक फ्लैशबैक में। ऑन डे वन मैं एक विलेज के पास स्पॉन हुआ और जैसे ही मैंने विलेज में अपना पहला कदम रखा मुझे यह एहसास हुआ कि यहाँ पे सर्वाइव करना इतना आसान नहीं है। पूरे 50 दिन इस Herobrine की दुनिया में सर्वाइव करने के बाद मैं आज आपके सामने हूँ पूरे डायमंड आर्मर के साथ। चलिए आगे कंटिन्यू करते हैं अपनी इस जर्नी को। डे 51 की शुरुआत होते ही मैं अपने बेस से बाहर निकला और मैंने अपने फार्म पर काम करना स्टार्ट किया। मुझे अपना फार्म एक्सपेंड करना था ताकि मैं विलेजर से ट्रेड कर सकूँ, लेकिन फार्म पर काम करने के दौरान Herobrine ने मुझ पर अटैक किया और मैं एक सेकंड के लिए बहुत ज़्यादा डर चुका था क्योंकि पूरा ब्लैकआउट हो चुका था और मुझे कुछ भी नज़र नहीं आ रहा था। लेकिन मैं डरा नहीं और मैंने अपने फार्म पर काम करना कंटिन्यू किया। डे 52 की सुबह मैं जैसे ही उठा Herobrine ने मुझ पर अटैक किया और अब मुझे ऐसा लग रहा था कि शायद मुझे इस चीज़ की आदत डाल लेनी चाहिए क्योंकि Herobrine रोज मुझ पर अटैक कर रहा था। मेरे पास जितने भी सीड्स थे मैं उनको लेके गया और अपने फार्म पर मैंने प्लांट करना स्टार्ट कर दिया और डे 52 के एंड तक मेरा फार्म पूरा बन के रेडी हो चुका था। क्योंकि मेरे पास खाने का कोई रिसोर्स नहीं था इसलिए मैंने डे 53 पर अपने लिए एक सेमी ऑटोमेटिक काउ फार्म बनाया। ये सबसे बेस्ट फार्म था क्योंकि यहाँ से मेरे को बीफ भी मिल जाता खाने के लिए और मेरे को लेदर भी मिल जाता, जिससे मैं अपने लिए बुक्स बना पाता और उनको सेल कर पाता। क्योंकि ये फार्म सेमी ऑटोमेटिक था, यानी कि मेरे को ब्रीड कराना पड़ रहा था बार बार, तो इसलिए मैंने सोचा कि मैं एक और फार्म बनाऊंगा और यहाँ पर मैंने एक और फार्म बनाया उसके बगल में ही और वहाँ पर मैंने अपने पिग्स को रख दिया। लेकिन ये काम जितना आसान लग रहा था उतना था नहीं, क्योंकि उस एक ब्लॉक के अंदर पिग्स को डालने में मेरी हालत ख़राब हो गई, मेरे को बहुत ज़्यादा टाइम लग गया और पूरा दिन इसी काम में निकल गया। ऑन डे 55 मैंने डिसाइड किया कि मैं अपने विलेजर्स को ब्रीड कराऊंगा ताकि मैं उनसे और ज़्यादा ट्रेड कर सकूँ, इसलिए मैंने उनके लिए कुछ जॉब ब्लॉक्स बनाए और उसके बाद से साथ साथ में मैं जो अपने फार्म्स हैं उन पर भी काम करता रहा। ऑन डे 56 मैं विलेज की तरफ गया और विलेजर्स को ब्रीड कराना स्टार्ट किया, क्योंकि इस चीज़ में वक्त बहुत लग रहा था, इसलिए मैंने साथ साथ अपने जो फार्म्स थे उन पर भी काम करता रहा। और उसी दौरान मुझे एक पिलेजर भी वहाँ पर दिखा, मैंने उसको मारा लेकिन उसका बॉस वहाँ पर नहीं था, तो मैंने अपना सारा काम खत्म किया और मैं अपने एक्सेस फार्म में ए एफ के के लिए चले गया। डे 57 की सुबह जैसे ही मैं उठा, Herobrine ने मुझ पर अटैक किया और अचानक से गायब हो गया। मैं अपने बेस से बाहर निकला और बाहर मैं देखता हूँ कि Herobrine बहुत दूर से हमारे जो विलेज के पास में जंगल है वहाँ से मुझ पर नजरें गड़ाए हुए था। खैर मैं विलेज की तरफ बढ़ा क्योंकि मुझे इलेक्ट्रन से मेंडिंग चाहिए थी, इसलिए मैंने उससे ट्रेड करना स्टार्ट किया। मैं पूरे दिन भर उसके हाथ पैर जोड़ता रहा लेकिन उसने मुझे मेंडिंग नहीं दी और थक हार के रात होते ही मैं अपने घर के लिए निकल गया। अगली सुबह मैं देखता हूँ कि Herobrine मेरे शुगर केन फार्म के वहाँ पर खड़ा है और मुझे घूरे जा रहा है। तो मैंने भी उसको घूरना स्टार्ट किया, वो थोड़ा सा आगे बढ़ा और उसके बाद से अचानक गायब हो गया। Herobrine के जाते ही मैं अपने फार्म की तरफ बढ़ा और मैंने अपने काव और पिक्स को ब्रीड कराना स्टार्ट किया और उसके बाद से मैं विलेज की तरफ को निकल गया। विलेज में जाते ही मैंने दोबारा से अपनी किस्मत आजमानी स्टार्ट की और थोड़ी देर मिन्नतें करने के बाद फाइनली मुझे मेंडिंग और सिल्क टच मिल चुकी, लेकिन मेरे पास उसको लेने के लिए एमरल्ड्स नहीं थे, इसलिए मैंने वुड काट के फ्लैचर से ट्रेड करनी स्टार्ट कर दी और रात होते होते दो मेंडिंग और एक सिल्क टच के साथ मैं अपने घर वापस आ चुका था। घर वापस आते ही मैं अपने इंचेंटमेंट रूम में गया और सबसे पहले मैंने अपनी हो को इंचेंट किया और पहली इंचेंटमेंट मुझे मिली फॉर्चून 3। उसके बाद से मैंने अपनी एक्स और पिक एक्स में मेंडिंग लगाई। डे 59 की सुबह होते ही मैं वापस अपने इंचेंटमेंट रूम गया और मैंने अपने टूल्स को रिपेयर करना स्टार्ट किया। उसके बाद से मैं अपनी माइन पर गया, वहाँ से मैंने ऑब्सीडियन कलेक्ट किया। उसके साथ साथ में मेरे को जो भी सारी चीज़ें मिल रही थी वो भी मैंने कलेक्ट किया और मैं घर वापस आ गया। डे 60 एक काफ़ी अलग दिन था क्योंकि पहली बार Herobrine के वर्ल्ड में मैं नेदर में एंटर करने वाला था। बस नेदर में एंटर करने की देरी थी कि मुझे Herobrine वहां पर भी दिख गया और ये काफ़ी डराने वाली बात थी क्योंकि मैं जहां जहां जा रहा था Herobrine मुझे वहां वहां फॉलो कर रहा था। मैंने नेदर का एक्सप्लोर करना स्टार्ट किया और डे 61 पे थोड़ी दूर पर मुझे एक बास्टन दिखाई दी। मैं बास्टन की तरफ बढ़ ही रहा था कि मेरी नज़र एक फोर्ट्रेस पे पड़ी और ये मेरे लिए बहुत लकी दिन था क्योंकि बिना ढूंढे मुझे मेरी फोर्ट्रेस सामने नज़र आ रही थी। मैं जैसे ही बास्टन पहुंचा मुझे Herobrine वहां पे दिखाई दिया और मेरी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी थी क्योंकि यहाँ पर वैसे ही बहुत सारे खतरे थे और अब Herobrine भी यहाँ पर न मेरे पर नज़र रखे हुए था। बास्टन पहुंचते ही मैंने गोल्ड कलेक्ट करना स्टार्ट किया और उसी दौरान मुझे वहाँ पे ब्रूट्स दिखाई दिए। मैंने लावा की मदद से एक एक करके उनको मारना स्टार्ट किया और आगे एक्सप्लोर करने लगा। जैसे ही मैं आगे एक्सप्लोर कर रहा था मुझे तीन चेस्ट दिखाई दी जिसमें काफ़ी सारी लूट थी और मैंने वो लूटा और उसके बाद से मैं घर वापस आने लगा। ऐसी कोई जगह नहीं थी जहाँ पर मुझे Herobrine फॉलो नहीं कर रहा था। मैं जैसे अपने पोर्टल के पास पहुंचा Herobrine वहां से भी मुझे घूर के देख रहा था। तो काफ़ी देर होने के बाद भी Herobrine वहां से जाने का नाम नहीं ले रहा था, इसलिए मैंने अपने लिए एक वॉल बनाई और थोड़ी देर के लिए उसमें छिप गया। डे 62 में मैं जितना भी गोल्ड लेके आया था उससे मैंने पिगलिन्स के साथ ट्रेड करना स्टार्ट किया। मैं ट्रेड कर ही रहा था कि मैंने देखा Herobrine कुछ अजीब हरकतें कर रहा है, इसलिए मैंने डर के अपने लिए एक बेस बनाया और छुप के ट्रेड करना स्टार्ट किया। काफ़ी देर ट्रेड करने के बाद मुझे तीन फायर प्रोटेक्शन के पोशन मिले और दो सोल स्पीड की बुक्स मिली। मैं वहाँ से जाने ही वाला था कि मुझे Herobrine आसपास ही नजर आया और मैंने कुछ देर और वेट करना सही समझा। जैसे ही Herobrine वहाँ से गायब हुआ मैं फटाफट से पोर्टल से बाहर निकल गया। डे 63 से 64 पर मैंने अपने सारे फार्म्स पर काम करना स्टार्ट किया और साथ ही वुड काट के विलेजर से ट्रेड भी करता रहा और दोबारा से मैं अपने फार्म पे काम करने लग गया और इसी तरह ये दो दिन इसी काम में लग गए। डे 65 की मॉर्निंग में फाइनली मेरे फार्म काम करने लग चुके थे। मैंने वहाँ से फूड कलेक्ट किया, उनको कुक किया और मैं नेदर के लिए प्रस्थान कर गया। नेदर में एंटर करते ही मैं फोर्ट्रेस की तरफ बढ़ने लगा। मैं थोड़ा आगे गया ही था कि मुझे Herobrine दिखाई दिया और वो बहुत अजीब हरकतें कर रहा था, मानो कि मुझे मार ही डालेगा। काफ़ी देर तक ब्रिज बनाने के बाद डे 66 में मैं फाइनली फोर्ट्रेस के अंदर एंटर कर चुका था और यहाँ तक आने में कोई भी ऐसा टाइम नहीं था जब Herobrine मुझे फॉलो नहीं कर रहा था। काफ़ी देर तक इधर उधर भटकने के बाद डे 67 में फाइनली मुझे एक ब्लेज स्पॉनर दिखाई दिया। मैं जल्दी से स्पॉनर के पास गया और ब्लेजेस को मारना स्टार्ट किया। काफ़ी देर उनको मारने के बाद फाइनली मुझे 10 ब्लेज रॉड मिल चुकी थी। थोड़ी देर तक फोर्ट्रेस को और एक्सप्लोर करने पर मुझे कुछ चेस्ट दिखाई दी जिनको मैंने लूटा। उसके बाद से मैं और आगे बढ़ा और थोड़ी दूर पर मुझे कुछ नेदर वार्ड दिखाई दिए जिनको भी मैंने कलेक्ट कर लिया था। फोर्ट्रेस में रहते हुए मैंने काफ़ी सारे विदर स्केलेटन्स को मारा इस आस में कि शायद मुझे विदर स्केलेटन का हेड मिल जाए, बट मुझे नहीं मिला। इसलिए मैंने वहाँ से कुछ मैग्मा ब्लॉक इकट्ठे किए और डे 68 में मैं फोर्ट्रेस से बाहर निकल गया। फोर्ट्रेस से बाहर निकलते ही मैंने कुछ क्वार्ट्ज इकट्ठे करने स्टार्ट किए और मैं अपने पोर्टल की तरफ बढ़ने लगा। ब्रिज के पास पहुंचते ही मैंने देखा कि Herobrine उस पार मेरा इंतजार कर रहा था और मुझे ऐसा लग रहा था कि अगर मैं ब्रिज क्रॉस करता हूं तो शायद Herobrine मुझे लाव में धक्का देगा और मैं यहीं पे भस्म हो जाऊंगा। लेकिन जैसे तैसे मैं वहां से बच निकला और मैंने कुछ वहां से और आइटम इकट्ठे किए और मैं पोर्टल से बाहर आ गया। डे 69 की सुबह होते ही मैंने अपने नेदर वॉट के फार्म पर काम करना स्टार्ट किया। नेदर वॉट प्लांट करने के बाद मैंने अपने बाकी सारे फार्म से भी काम किया और मैं एक बार फिर से डायमंड माइनिंग के लिए निकल गया। काफ़ी देर माइनिंग करने के बाद डे 70 में फाइनली मुझे चार डायमंड मिले और मैंने उनको कलेक्ट किया और अपनी माइनिंग कंटिन्यू की। थोड़ी देर और माइनिंग करने के बाद मैंने देखा कि मेरी पिकैक्स ऑलमोस्ट टूटने वाली है, इसलिए मैं घर वापस आया और मेरे पास जितने भी डायमंड थे उन्हीं डायमंड से मैंने अपनी पिकैक्स को रिपेयर किया और मैं वापस माइनिंग के लिए चले गया। काफ़ी देर माइनिंग करने के बाद जब मुझे एक भी डायमंड नहीं मिला तो मैं अपना मायूस सा चेहरा लेके घर वापस आने लगा। घर की सीढ़ियां चढ़ते हुए सामने वाले जंगल पर एक बार मैंने फिर उस दरिंदे को देखा। मैंने बिना डरे नजरें झुकाई और मैं घर वापस सोने के लिए चले गया। डे 71 की सुबह होते ही मैंने अपने फार्म पर काम करना स्टार्ट किया। काम खत्म करते ही मैं एक और बार डायमंड माइनिंग के लिए चले गया, लेकिन इस बार की माइनिंग कुछ अलग थी क्योंकि इस बार मैं माइन करने वाला था क्ले पैचेज की मदद से। तो कुछ ही देर में इस टेक्निक और फॉर्चून की मदद से मुझे 14 डायमंड मिले। मैंने आगे और थोड़ा सा एक्सप्लोर किया और थोड़ी देर में दोबारा से मुझे 16 और डायमंड मिले। तो इस तरह 30 डायमंड के साथ मैंने एक लंबी और गहरी नींद ली। डे 72 की सुबह होते ही एक बार फिर से Herobrine ने मुझ पर पलंग तोड़ अटैक किया। एक्सप्लोर करते करते मैं एक सवाना बायोम में पहुंच चुका था और यहाँ पर भी मैंने उसी टेक्निक से डायमंड माइनिंग करना स्टार्ट किया। इस बार डायमंड तो नहीं पर एक माइन शाफ्ट ज़रूर दिखाई दी। मैंने उसको एक्सप्लोर किया और वहाँ पे मुझे एक चेस्ट मिली जिसमें कुछ काम की चीज़ें थी। मैंने उसको कलेक्ट किया और मैं और एक्सप्लोर करने लगा माइन शाफ्ट को। पूरा दिन एक्सप्लोर करने के बाद जब मुझे कुछ भी नहीं मिला तो डे 73 पर मैं वापस आगे बढ़ने लगा। थोड़ा आगे बढ़ने के बाद मुझे एक जंगल बायोम दिखा जिसे मैंने एक्सप्लोर करना स्टार्ट किया। मैं एक्सप्लोर कर ही रहा था कि थोड़ी ही दूर पर मुझे एक र्यून पोर्टल भी दिखाई दिया। र्यून पोर्टल पहुंचते ही मैंने गोल्ड का ब्लॉक तोड़ा, उसके बाद से चेस्ट ढूंढने लगा। चेस्ट मिलते ही मैंने उसमें से आइटम्स को कलेक्ट किया और मैं आगे बढ़ने लगा। डे 74 में भी मैंने अपनी डायमंड की खोज जारी रखी और मैं एक ऐसी जगह पहुंचा जो इससे पहले मैंने कभी भी नहीं देखी थी। ये एक क्रॉस का साइन था और यहाँ पे कुछ रेड स्टोन टॉर्चेस लगे हुए थे।
उसके अलावा यहाँ पे कुछ भी मुझे नहीं दिखाई दिया। मैंने एक्सप्लोर तो किया बट मुझे कुछ भी नज़र नहीं आया। मैं नीचे माइन करता गया और मुझे दोबारा से आठ डायमंड और मिले। ऊपर आते आते रात हो चुकी थी, इसलिए मैं वहीं नदी किनारे सो गया। आगे एक्सप्लोर करते हुए डे 75 पे मुझे एक जंगल टेंपल दिखाई दिया। जैसे ही मैं जंगल टेंपल के पास पहुंचा मुझे पता चला कि वहां पे एक विलेज भी है और पहली बार ऐसा हुआ कि जंगल टेंपल के पास मुझे कोई विलेज मिला हुआ था। तो मैं सबसे पहले टेंपल को एक्सप्लोर करने गया, मुझे चेस्ट में बुक्स मिली। टेंपल एक्सप्लोर करने के बाद मैं निकल पड़ा विलेज को एक्सप्लोर करने। विलेज एक्सप्लोर करने पर जब मुझे वहाँ पे कुछ भी नहीं मिला तो डे 76 में मैं घर वापस आने लगा। घर आते हुए रास्ते में मुझे एक और र्यून पोर्टल दिखाई दिया। मैंने वहाँ से आइटम्स वगैरह कलेक्ट किए और उसके बाद से मैं घर की तरफ बढ़ने लगा। शाम होते होते एक लंबी जर्नी के बाद मैं अपने बेस में वापस पहुँच चुका था। डे 77 की सुबह हो चुकी थी और अब बारी थी नेदराइट माइन करने की, इसलिए मैंने बिना देरी करते हुए एक ब्रूइंग स्टैंड बनाया और अपने लिए पोशंस बनाने स्टार्ट कर दी। मुझे बहुत तैयारी करनी थी, इसलिए मैं रात को भी पोशन बनाते रहा। लेकिन मैंने एक बहुत अजीब चीज़ नोटिस की, वो ये कि जब मैं पोशन बना रहा था तो अपने आप मेरा दरवाज़ा खुला और ये पहली बार ऐसा मैंने नोटिस किया और उसके बाद तो मेरी हालत मानो ख़राब ही हो चुकी थी पूरी। मैं बार बार जाके डोर बंद कर रहा था लेकिन कोई बार बार आके उसे खोल रहा था। मैं हिम्मत करके बाहर गया और मैंने बाहर जाके देखा कि पहली बार मेरे वर्ल्ड में दो Herobrine थे और अब जाके मेरा डर का कोई ठिकाना ही नहीं था। मैं जैसे ही अंदर आया दोबारा से मेरा डोर ओपन हुआ, मैंने डोर बंद किया और मैं सोने चले गया। डे 78 में अब जाके मुझे एक एंडर चेस्ट बनानी थी, इसलिए मैं विलेज गया और क्लरिक से ट्रेड करनी मैंने स्टार्ट कर दी। काफ़ी देर तक ट्रेड करने के बाद आठ एंडर पर्ल के साथ में मैं घर वापस आ गया। घर वापस आने के बाद सबसे पहले मैंने दो एंडर चेस्ट बनाई, उसके बाद से मैं अपने इंचेंटमेंट रूम गया जहां से मैंने एक और पिकैक्स बनाई, उसमें सिल्क टच लगाई और अपनी जो पुरानी पिकैक्स थी उसको भी रिपेयर किया और इस तरह 78 खत्म हो चुका था। डे 79 होते ही मैंने अपनी सारी चीज़ें एंडर चेस्ट में रखी और पूरी तैयारी के साथ मैं मैं नेदराइट माइन करने नेदर के अंदर चला गया। मैं अपनी माइन पर काम कर ही रहा था कि तभी Herobrine ने मुझ पर एक बहुत गंदा अटैक किया। उसने मुझ पर ऐसा खतरनाक अटैक किया कि मैं घबराहट के मारे अपने पोर्टल की तरफ बढ़ने लगा। मैं जैसे ही पोर्टल पर गया तभी सब कुछ नॉर्मल हो चुका था और मैं वापस नेदर में आ गया। काफी देर माइनिंग करने के बाद मुझे मेरा पहला एंशंट डेबरी मिला और ये बहुत बड़ी खुशी की बात थी मेरे लिए, क्योंकि अब जाके मैं और पावरफुल बनने वाला था। मैंने उसको कलेक्ट किया और मैं आगे माइनिंग कंटिन्यू करता गया। थोड़ी देर और माइनिंग करने के बाद मुझे कुछ और एंशिएंट डेब्री मिले और मैं अपनी माइनिंग आगे कंटिन्यू करता गया। तो इसी तरह काफ़ी दिनों तक माइनिंग करने के बाद डे 83 में नौ एंशिएंट डेब्री के साथ मैं एक बार वापस आया अपने टूल्स को रिपेयर करने। क्योंकि मैं काफ़ी बार अपनी पिकैक्स को रिपेयर कर चुका था, इसलिए इस बार मैं इसको रिपेयर नहीं कर पाया क्योंकि इसकी कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा हाई जा रही थी। इसलिए मैंने डिसाइड किया कि मैं कुछ और पिकैक्स बनाऊंगा और उसमें इंचेंटमेंट लगा के दोबारा मैं माइनिंग के लिए निकल गया। डे 84 की शुरुआत में मुझे दो एंशिएंट डेब्री मिले, मैंने उनको कलेक्ट किया और आगे कंटिन्यू करता गया। इसी तरह कई दिनों तक माइनिंग करने के बाद फाइनली डे 87 में मेरे पास 16 एंशिएंट डेब्री हो चुके थे, यानी कि मैं अपना एक पूरा आर्मर अपग्रेड कर सकता था। यहाँ पे मेरा इस जर्नी का पहला टारगेट पूरा हो जाता है। काफ़ी देर माइनिंग करने के बाद जब मुझे कुछ नहीं मिला तो डे 88 में मैं वापस ओवरवर्ल्ड में आ गया।
वापस आने के बाद मैंने अपने एंशिएंट डेब्रीज को स्मेल्ट करने रखा और मैं तैयारियों में लग गया एक और एक्सपी फार्म बनाने के लिए। इस बार का एक्सपी फार्म मैं बनाने वाला था नेदर के अंदर और ये होने वाला था एक पिगलिन एक्सपी फार्म। रात होते होते मैंने खिड़की से बाहर देखा और बाहर बहुत ज़्यादा बर्फ़ पड़ने लगी थी। पहली बार हमारे वर्ल्ड में बर्फ़ पड़ रही थी, तो मैं बाहर गया और उसको इंजॉय करने लग गया। डे 89 होते ही मैं वापस नेदर में गया और मैंने अपने पिगलिन एक्सपी फार्म में काम करना स्टार्ट किया, क्योंकि मेरा जो एक्सपी फार्म है वो काम नहीं कर रहा था अच्छे तरीके से और मुझे अब जाके एक्सपी की ज़रूरत थी, इसलिए मैंने एक और सिंपल सा पिगलिन एक्सपी फार्म बनाना स्टार्ट किया। मैं जैसे ही एक्सपी फार्म बनाना स्टार्ट किया, थोड़ी देर में ही मुझे दोबारा से Herobrine ने अटैक किया और इस बार भी पूरा आसपास अंधेरा छा चुका था। थोड़ी देर में ही सब कुछ नॉर्मल हो चुका था और मैं अपना काम वापस कंटिन्यू करने लगा, लेकिन Herobrine मेरे आसपास ही घूम रहा था और यहाँ पे क्योंकि दिन रात कुछ भी नहीं होता था, कभी भी जाओ Herobrine बस मुझे घूरे जाता था। मेरा पिगलिन एक्सपी फार्म काम तो करने लग गया था, लेकिन जगह कम होने की वजह से वहाँ पिगलिन बहुत कम स्पॉन हो रहे थे और इस तरह ये वाला फार्म भी उतने अच्छे तरीके से काम नहीं कर रहा था। डे 90 की सुबह होते ही मैंने सारे मॉब्स को मारा, एक्सपी कलेक्ट की और मैं एक और बार नेदर में माइनिंग के लिए चले गया। तो इस बार मैं चंक वाटर की हेल्प से माइनिंग कर रहा था और थोड़ी ही देर में मुझे पहली बार तीन एंशिएंट डेब्री एक साथ मिले। डे 92 में काफ़ी देर माइनिंग करने के बाद मुझे एंशिएंट डेब्री तो नहीं मिले, पर एक बहुत सैड न्यूज़ थी और वो ये थी कि मेरी जो सबसे बेहतरीन पिकैक्स थी फॉर्चून 3 और एफिशिएंसी 4 वाली, वो अचानक से टूट गई। तो अब मेरे पास सिर्फ और सिर्फ बाकी मेरी जो पिकैक्स थी वो बची हुई थी, क्योंकि मेरी सबसे अच्छी वाली पिकैक्स टूट गई थी और इस पिकैक्स से माइनिंग करने में बहुत टाइम लग रहा था। लेकिन मैंने फिर भी माइनिंग कंटिन्यू की और मेरे को बहुत देर माइनिंग करने के बाद चार और एंशिएंट डेब्री मिले। तो इस तरह मेरे पास टोटल सात एंशिएंट डेब्री हो चुके थे और अब जाके मुझे सिर्फ और सिर्फ एक एंशिएंट डेब्री चाहिए था ताकि मैं अपने दो मेन टूल्स को अपग्रेड कर सकूं। बट मेरी पिकैक्स इतने काम की नहीं थी, इसलिए मैं टीएनटी बनाने के लिए ओवरवर्ल्ड में वापस आ गया। डे 94 की सुबह होते ही मैंने अपनी डेबरीज को स्मेल्ट करने रख दिया। उसके बाद से मैं नदी किनारे सैंड कलेक्ट करने चले गया। सैंड कलेक्ट करने के बाद मैंने टीएनटी बनाई, अपने पिकैक्स को रिपेयर किया और मैं दोबारा से माइनिंग के लिए चले गया। नेदर के अंदर पहुंचते ही टनल के अंदर मैंने अपनी टीएनटी बिछाई और उनको ब्लास्ट कर दिया और पहले ब्लास्ट में ही मुझे तीन एंशिएंट डेब्री मिल चुकी थी। मुझे एक ही एंशिएंट डेब्री की जरूरत थी, लेकिन मुझे तीन मिल चुके थे यहाँ पे। मैंने बाकी बचे हुए टीएनटी को भी ब्लास्ट किया और मुझे एक और एंशिएंट डेब्री मिल चुकी थी। तो अब मुझे सिर्फ एक एंशिएंट डेब्री की जरूरत थी और मैं अपने तीन टूल्स को एक साथ अपग्रेड कर सकता था। मैंने बहुत देर तक माइनिंग तो ज़रूर की, बट मुझे कुछ भी नहीं मिला, इसलिए मैं घर वापस ओवरवर्ल्ड में आ गया। डे 95 की सुबह होते ही मैंने अपने एंशिएंट डेब्रीज को स्मेल्ट करने रखा। उसके बाद से उनको मैंने नेदरराइट इनगट में कन्वर्ट किया और मैं अपने फार्म पर काम करने चले गया। कैरेट और वीट को दोबारा से रिप्लांट करने के बाद मैंने अपने काव और पिग्स को ब्रीड कराया। उसके बाद से मैं घर वापस आने लगा। जैसे ही मैं घर वापस आ रहा था, रात हो चुकी थी और मुझे अपने शुगर केन फार्म के वहां पे Herobrine दिखाई दिया। मैं फटाफट से घर के अंदर आया और सो गया। लेकिन जैसे ही डे 96 की सुबह में उठा, Herobrine ने एक और बार मुझ पर अटैक किया। मुझे ऐसा लग रहा था कि मानो Herobrine मुझे ये दिखाना चाह रहा है कि भाई मैं कितना भी पावरफुल हो जाऊं, लेकिन मुझसे ज़्यादा पावरफुल तो वही है।
मैं जैसे ही अपने बेस से बाहर निकला, एक और बार Herobrine ने मुझ पर अटैक किया। पूरा अंधेरा छा चुका था और अब जाके मुझे लग रहा था कि भाई Herobrine लगातार मुझ पर अटैक करने वाला है। सब कुछ नॉर्मल होते ही मैं वापस अपने विलेज गया और विलेजर से ट्रेड करनी स्टार्ट कर दी। तो इसी तरह पूरा दिन मैं ट्रेड करते रहा और डे एंड होते होते मुझे लेक्टर ने एक एफिशिएंसी फाइव की बुक दी, क्योंकि मुझे एक्सपी की बहुत ज़रूरत थी। मुझे अपने आर्मर अपग्रेड करने थे, अपने टूल्स अपग्रेड करने थे, इसलिए मैं 97 की डे पूरा एएफके रहा। और इसी दौरान जब मैं एएफके पॉइंट से नीचे आ रहा था, अचानक से Herobrine ने मुझ पर अटैक किया हवा में ही, और ये अटैक बहुत खतरनाक था क्योंकि ये अटैक सबसे ज़्यादा डरा देने वाला था। इस अटैक ने मुझको सबसे ज़्यादा डैमेज किया था। ऑन डे 98 पहली बार Herobrine ने दिन में मेरे घर के अंदर मुझ पर अटैक किया और ये काफ़ी ज़्यादा खतरनाक अटैक था। तो काफ़ी टाइम तक एक्सपी कलेक्ट करने के बाद एक और बार जब मैं अपने एक्सपी फार्म की तरफ बढ़ रहा था तो मुझे सामने Herobrine दिखाई दिया और अब जाके मैं अपना ये वाला एक्सपी फार्म नहीं जा सकता था, इसलिए मैं अपने नेदर वाले एक्सपी फार्म की तरफ चले गया। लेकिन वहां पर भी Herobrine ने मुझ पर अटैक करने स्टार्ट कर दिए, इसलिए मैं वापस घर आ गया। डे 99 की सुबह होते ही मैंने अपने लिए फ्रेश न्यू डायमंड का आर्मर बनाया। उसके बाद से एक्सपी कलेक्ट की और मैं वापस विलेज में ट्रेड करने के लिए चले गया। वुड कलेक्ट करने के बाद जब मैं नदी के सहारे वापस विलेज आ रहा था तो मैंने देखा कि जो नदी थी वो नदी पानी की नहीं बल्कि खून की नदी थी। मैं वापस विलेज आया और मैंने अपनी ट्रेडिंग कंटिन्यू की, क्योंकि मुझे बहुत सारी ट्रेडिंग करनी थी, इसलिए उस रात मैं उसी विलेज में सो गया। डे हंड्रेड की सुबह बाहर का नज़ारा कुछ और ही था। पूरे काले बादल छाए हुए थे, सूरज भी था और ऐसा मौसम इससे पहले मैंने इस विलेज में कभी भी नहीं देखा था। थोड़ी देर और ट्रेडिंग करने के बाद मुझे दो प्रोटेक्शन टू की बुक मिली, उनको लेकर मैं वापस घर के लिए निकल गया। वापस घर आने के बाद सबसे पहले मैंने अपना डायमंड का आर्मर इंचेंट किया। उसके बाद अपने लिए एक नई डायमंड की सॉर्ड और पिकेक्स बनाई। उसके बाद मैंने अपने डायमंड के आर्मर को नेदराइट में अपग्रेड किया और फाइनली मुझे कवर इन डेब्रीज वाली एडवांसमेंट भी आ गई। और अब बारी थी अपने पुराने डायमंड के आर्मर को पूरे सम्मान के साथ आर्मर स्टैंड में रखने की और अपना नया नेदराइट का आर्मर पहनने की। मैंने एक एक करके काफ़ी सारे बुक्स को इंचेंट किया ताकि मुझे सबसे बेस्ट इंचेंटमेंट मिल सके और उसके बाद अपने सॉर्ड और पिकैक्स को भी मैंने इंचेंट कर लिया और फाइनली उनको भी मैंने नेदराइट में अपग्रेड कर लिया। और अब मेरा ये रूप देख के शायद Herobrine भी शर्मा जाए। इतनी दिनों की मेहनत के बाद, इतना पावरफुल बनने के बाद एक आखिरी बार मैंने Herobrine की तरफ देखा, Herobrine ने मुझे देखा और इस तरह पूरे सौ दिन मैंने Herobrine के वर्ल्ड में सर्वाइव किए। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट Herobrine के एपिसोड में, तब तक के लिए बाय बाय।